Welcome to Gurukulprep Hindi Daily Updates on July 9. Update 1 समझौता DPIIT और NCAER ने भारत की logistics लागत को कम करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग DPIIT और राष्ट्रीय अनुप्रयुक्त आर्थिक अनुसंधान परिषद NCAER ने भारत में logistics लागत का आकलन करने के लिए एक ढांचा तैयार करने हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। इस प्रयास का उद्देश्य logistics शुल्क के आर्थिक प्रभाव को समझना है। update दो, पुस्तकें Samayapuram Mariamman मंदिर पर coffee-table book जारी। हिंदू ग्रुप ने Samayapuram the sacred seat of Shakti शीर्षक से 190 पृष्ठों की coffee-table book जारी की है, जिसे वृंदा र A M A N A N और जे र A M A N A N ने लिखा है। ये पुस्तक देवी मरियम्मन से संबंधित कहानियों, किंवदंतियों और उत्सवों का विवरण देती है। update तीन, रक्षा भारत ने स्वदेशी light tank Zorawar का अनावरण किया। भारत के स्वदेशी light tank Zorawar का प्रोटोटाइप, जिसे DRDO और L&T द्वारा विकसित किया गया है, परीक्षण के लिए तैयार है। यह अगले छह महीनों में विभिन्न परिस्थितियों में परीक्षण से गुजरेगा। update चार, अंतर्राष्ट्रीय Masoud Pezeshkian बने ईरान के राष्ट्रपति। सुधारवादी Masoud Pezeshkian ने कट्टरपंथी सईद जलीली को हराकर ईरान के राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल की। उन्होंने पश्चिम के साथ जुड़ाव और अनिवार्य हिजाब लागू करने में कमी का वादा किया है। update पाँच, राष्ट्रीय विश्व धरोहर समिति की बैठक के लिए संस्कृति मंत्रालय ने परियोजना परी की शुरुआत की। update छह, योजनाएं और समितियां Hathras भगदड़ की जांच के लिए न्यायिक आयोग का गठन। Hathras भगदड़ की जांच के लिए सेवानिवृत्त न्यायाधीश Brijesh Kumar Srivastav की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय न्यायिक जांच समिति का गठन किया गया है। पैनल घटना के कारणों की जांच करेगा और रोकथाम के उपायों की सिफारिश करेगा। update सात, खेल Lewis Hamilton ने British Grand Prix 2024 जीती। Lewis Hamilton ने सिल्वरस्टोन में मैक्स वेस्टापन को हराकर British Grand Prix जीती। ये जीत 2021 के बाद हैमिल्टन की पहली जीत है। Lando Norris तीसरे स्थान पर रहे। update आठ, राज्य NCPCR द्वारा झारखंड की अभ्रक खदानों को बाल श्रम मुक्त घोषित किया गया। NCPCR अध्यक्ष प्रियंक कानूंगो ने झारखंड की अभ्रक खदानों को बाल श्रम मुक्त घोषित किया। सभी बाल श्रमिकों को हटा दिया गया है और स्कूलों में नामांकित किया गया है, जो सामूहिक प्रयासों का परिणाम है। update नौ, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन भारत के प्रसूति और स्त्री रोग समाज ने सूरत में पहला सम्मेलन आयोजित किया। भारत के प्रसूति और स्त्री रोग समाज FOGSI ने सूरत में अपना पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया, जिसमें 500 से अधिक स्त्री रोग विशेषज्ञों ने भाग लिया। अपडेट 10 शिखर सम्मेलन और सम्मेलन बिडेन यूक्रेन का समर्थन दिखाने के लिए नाटो शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेंगे। राष्ट्रपति जो बिडेन 9-11 जुलाई को नाटो शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेंगे ताकि रूस के साथ चल रहे संघर्ष के बीच यूक्रेन का समर्थन दिखाया जा सके। नाटो महासचिव जेन्स स्टोल्टेनबर्ग यूक्रेन के लिए बढ़ी हुई सहायता की घोषणा करेंगे और स्वीडन को नाटो के नए सदस्य के रूप में स्वागत किया जाएगा।